Hello guys, welcome to my channel. So ये मेरे पास एक नेवी ब्लू कलर का सिंपल सा blouse था। मैंने इस पर बहुत ही सिंपल वर्क करा है, मतलब करने में सिंपल पर दिखने में अच्छा लग रहा है। इस पर मैंने चेन स्टिच और स्टोन का यूज़ करके वर्क करा है। पहले मैंने चेन स्टिच की आउटलाइन कर दी नेक लाइन के पास और स्लीव पे, और जहाँ पर भी मुझे करना था वहाँ पर आउटलाइन कर दी। उसके बाद मैंने, क्योंकि मेरा ये नेवी ब्लू कलर का है blouse, इसलिए मैंने पिंक और गोल्डन कलर के स्टोन्स का यूज़ करा है। फिर मैंने लाइंस करने के बाद एक एक इंच की जगह छोड़ के फ्लावर्स बना दिए और फ्लावर्स की आउटलाइन भी चेन स्टिच से कर ली। और चेन स्टिच वैसे भी बहुत सिंपल होती है करने में, बहुत ही आसानी से हम उसको कर सकते हैं, इसमें कुछ डिफ़िकल्ट नहीं होता। और स्टोन को फैब्रिक ग्लू की हेल्प से चिपका दो फैब्रिक पे तो वो आसानी से चिपक जाते हैं। और ये देखिए फ्लावर्स अच्छे लग रहे हैं, बाउंड्री होने के बाद ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। क्योंकि जो फ्रंट साइड होता है blouse का वो इतना शो नहीं होता पल्लू आने की वजह से, तो मैंने बैक को थोड़ा ज़्यादा हैवी लुक दिया है। जो भी स्पेस बची थी वहाँ पे डिस्टेंस से स्टोन लगा के उसकी भी आउटलाइन मैंने धागे से कर ली है। इसमें इतनी कुछ मेहनत नहीं लग रही है और टाइम भी नहीं लग रहा है, ना ही इतनी कुछ ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल हुआ है। बहुत ही कम चीज़ों में, बहुत ही कम पैसों में सिंपल से blouse को हम एक हैवी लुक दे सकते हैं, अच्छा और एलिगेंट लुक देता है। सिंपल किसी साड़ी के साथ पहने तो बहुत ही ज़्यादा प्रीटी लगता है। ये इसका बैक साइड है और फ्रंट साइड है। और स्लीव पे भी मैंने सेम वर्क रखा है। और इसका जो कॉम्बिनेशन हुआ है गोल्डन और पिंक कलर का, वो भी इस पर काफ़ी उभर कर आया है। तो इतना कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता और इतनी मेहनत भी नहीं लगती, पर ये दिखने में बहुत प्यारा लग रहा है और बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है पहना हुआ, काफ़ी अट्रैक्टिव लुक देता है। Thanks for watching.